नमस्कार, आप सभी देख रहे हैं समय चक्र और मैं हूं आपके साथ पंडित आचार्य मनोज कुमार शुक्ला। रोज की तरह धर्म पर चर्चा होती है तो आज एक नया टॉपिक लेके आप लोगों के बीच में उपस्थित हुआ हूं और वो टॉपिक है कुल देवी से। देखते हैं बहुत से लोगों को अपने कुल देवी कुल देवता के विषय में कोई जानकारी नहीं होती है, तो आज उसी कुल देवी के विषय में मैं चर्चा करूंगा कि कुल देवी देवताओं के बारे में चौंकाने वाली जानकारी वो मैं आपको दूंगा। भारत में कई समाज या जाति के कुल देवी और देवता होते हैं। इसके अलावा पितृदेव भी होते हैं। भारतीय लोग हजारों वर्षों से अपने कुलदेवी और देवता की पूजा करते हैं। कुलदेवी और देवता को पूजने के पीछे एक गहरा रहस्य है जो बहुत कम लोग जानते होंगे। आइए बताता हूं कि सभी के कुलदेवी और देवता अलग-अलग क्यों होते हैं और उन्हें क्यों पूजना जरूरी होता है। जन्म, विवाह आदि मांगलिक कार्यों में कुलदेवी या देवताओं के स्थान पर जाकर उनकी पूजा की जाती है। ऐसा हर गांव में है या उनके नाम से स्तुति की जाती है। इसके अलावा एक ऐसी, ऐसा भी दिन होता है जबकि संबंधित कुल के लोग अपने देवी और देवता के स्थान पर इकट्ठा होते हैं। जिन लोगों को अपने कुल देवी और देवता के बारे में नहीं मालूम है या जो भूल गए हैं, वह अपने कुल की शाखा और जड़ों से कट गए हैं। सवाल यह है कि कुल देवता या कुल देवी सभी के अलग-अलग क्यों होते हैं? इसका उत्तर यह है कि कुल अलग-अलग है तो स्वाभाविक है कि कुल देवी और देवता भी अलग-अलग ही होंगे। दरअसल हजारों वर्षों से अपने कुल को संगठित करने और उसके इतिहास को संरक्षित करने के लिए ही कुलदेवी और देवताओं को एक निश्चित स्थान पर नियुक्त किया जाता है। वह स्थान उस वंश या कुल के लोगों का मूल स्थान होता था।
मान लो कोई व्यक्ति गुजरात में रहता है, लेकिन उसके कुल देवी और देवता उत्तर प्रदेश में किसी स्थान पर हैं। यदि उस व्यक्ति को यह मालूम है कि मेरे कुल देवी और देवता उक्त स्थान पर हैं, तो वह वहां जाकर अपने कुल के लोगों से मिल सकता है। वहां हजारों लोग किसी खास दिन इकट्ठा होते हैं। इसका मतलब है कि वे हजारों लोग आप ही के कुल के हैं। हालांकि कुछ स्थान इतने प्रसिद्ध हो गए हैं कि वहाँ दूसरे कुल के लोग भी दर्शन करने आते हैं। उदाहरणार्थ की बात करूं तो आपके परदादा के परदादा ने किसी दौर में कहीं से किसी भी कारणवश पलायन करके जब किसी दूसरी जगह रैन बसेरा बसाया होगा तो निश्चित ही उन्होंने वहाँ पर एक छोटा सा मंदिर बनाया होगा, जहाँ पर आपके कुलदेवी और देवता की मूर्तियाँ रखी होती हैं। सभी उस मंदिर से जुड़े रहकर यह जानते थे कि हमारे कुल का मूल क्या है। यह उस दौर की बात है जब लोगों को आक्रांताओं से बचने के लिए एक शहर से दूसरे शहर या एक राज्य से दूसरे राज्य में पलायन करना होता था। ऐसे में वह अपने साथ अपने कुल और जाति के लोगों को संगठित और बचाए रखने के लिए वे एक जगह से दूसरे मंदिर बनाते थे, जहां पर कि उनकी कुल के बिखरे हुए लोग इकट्ठा हो सकें। पहले यह होता था कि मंदिर से जुड़े व्यक्ति के पास एक बड़ी सी पोथी होती थी, जिसमें वह उन लोगों के नाम, पते और गोत्र दर्ज करता था जो आकर दर्ज करवाते थे। इस तरह एक ही कुल के लोगों का एक डाटा तैयार हो जाता था। यह कार्य वैसा ही था जैसा कि गंगा के किनारे बैठा तीर्थ पुरोहित या पंडे आपके कुल और गोत्र का नाम दर्ज करते हैं। आपको अपने परदादा के परदादा का नाम नहीं मालूम होगा, लेकिन उन तीर्थ पुरोहित के पास आपके पूर्वजों के नाम लिखे होते हैं। इसी तरह कुल देवी और देवता आपको आपके पूर्वजों से ही नहीं जोड़ते, बल्कि वह वर्तमान में जिंदा आपके कुल खानदान के हजारों अनजान लोगों से भी मिलने का जरिया भी बनते हैं। इसलिए कुल देवी और कुल देवता को पूजने का महत्व है। इससे आप अपने वंश वृक्ष से जुड़े रहते हैं और यदि यह सत्य है कि आत्मा होती है तो पूर्वज भी होते हैं, तो वे भी आपको कहीं से देख रहे होते हैं। उन्हें यह देखकर अच्छा लगता है और वह आपको ढेर सारे आशीर्वाद भी देते हैं। अब फिर से समझें कि प्रत्येक हिंदू परिवार किसी न किसी देवी देवता या ऋषि के वंशज से संबंधित है। उसके गोत्र से यह पता चलता है कि वह किस वंश से संबंधित है। मान लीजिए किसी व्यक्ति का गोत्र गर्ग है तो वह गर्ग ऋषि की संतान है। किसी का गोत्र भरद्वाज है तो वह भरद्वाज ऋषि की संतान है। कालांतर में भरद्वाज के कुल में ही आगे चलकर कोई व्यक्ति हुआ और उसने अपने नाम से कुल चलाया तो उस कुल को उस नाम से लोग जानने लगे। इस तरह हमें भरद्वाज गोत्र के लोग सभी जाति और समाज में मिल जाएंगे। हर जाति वर्ग किसी न किसी ऋषि की संतान है और उन मूल ऋषि से उत्पन्न संतान के लिए वे ऋषि या ऋषि की पत्नी कुलदेव या कुलदेवी के रूप में पूज्य हैं। इसके अलावा किसी कुल के पूर्वजों के खानदान के वरिष्ठ ने अपने लिए उपयुक्त कुल देवता अथवा कुल देवी का चुनाव कर उन्हें पूजित करना शुरू किया और उसके लिए एक निश्चित जगह एक मंदिर बनवाया ताकि एक आध्यात्मिक और पारलौकिक शक्ति से उनका कुल जुड़ा रहे और वहां से उनकी रक्षा होती रहे। कुल देवी अर्थात देवता कुल या वंश के रक्षक देवी देवता होते हैं। ये घर परिवार या वंश परंपरा के प्रथम पूज्य तथा मूल अधिकारी देव होते हैं। इनकी गणना हमारे घर के बुजुर्ग सदस्यों जैसी होती है। अतः प्रत्येक कार्य में इन्हें याद करना जरूरी होता है। इनका प्रभाव इतना महत्वपूर्ण होता है कि यदि ये रुष्ट हो जाएं तो हनुमान जी के अलावा अन्य कोई देवी या देवता इनके दुष्प्रभाव या हानि को कम नहीं कर सकता या रोक नहीं लगा सकता। इसे यूं समझें कि यदि घर का मुखिया पिताजी या माताजी आपसे नाराज हो जाएं तो पड़ोस के या बाहर का कोई भी आपके भले के लिए आपके घर में प्रवेश नहीं कर सकता, क्योंकि वे बाहरी होते हैं। गीता में इस संबंध में विस्तार से उल्लेख मिलता है कि कुल का नाश कैसे होता है। ऐसे अनेक परिवार हैं जिन्हें अपने कुलदेवी या देवता के बारे में कुछ भी नहीं पता, कुछ नहीं मालूम है। ऐसा इसलिए कि उन्होंने कुल देवी या देवताओं के स्थान पर जाना ही नहीं छोड़ा, बल्कि उनकी पूजा भी बंद कर दी है। लेकिन उनके पूर्वज और उनके देवता उन्हें बराबर देख रहे होते हैं। यदि किसी को अपने कुल देवी और देवताओं के बारे में नहीं मालूम है तो उन्हें अपने बड़े बुजुर्गों या रिश्तेदारों से या पंडितों से पूछकर इसकी जानकारी लेना अति आवश्यक है। यह जानने की कोशिश करना चाहिए कि झड़ूला मुंडन संस्कार आपके गोत्र परंपरानुसार कहाँ होता है, यह या जात कहाँ दी जाती है, यह भी विवाह के बाद एक अंतिम फेरा कहाँ होता है। कहते हैं कि कालांतर में परिवारों के एक स्थान से दूसरे स्थानों पर स्थानांतरित होने या धर्म परिवर्तन करने, आक्रांताओं के भय से विस्थापित होने, जानकार व्यक्ति के असमय मृत्यु होने, संस्कारों का क्षय होने, विजातीयता पनपने, पाश्चात्य मानसिकता के पनपने और नए विचारों के संतों की संगत के ज्ञान भ्रम में उलझकर लोग अपने कुल खानदान के कुल देवी और देवताओं को भूलकर अपने वंश का इतिहास भी भूल गए। खासकर यह प्रवृत्ति शहरों में देखने को ज़्यादा मिलती है। ऐसा भी देखने में आया है कि कुल देवी देवता की पूजा छोड़ने के बाद कुछ वर्षों तक तो कोई खास परिवर्तन नहीं होता, लेकिन जब देवताओं का सुरक्षा चक्र हटता है तो परिवार में घटनाओं और घटनाओं का दौर शुरू हो जाता है। उन्नति रुकने लगती है। गृह कलह, उपद्रव व अशांति, घर में झगड़े आदि शुरू हो जाते हैं। आगे का वंश नहीं चलता। लोग कहते हैं हमारे संतानें नहीं हो रही हैं, तो आगे का वंश नहीं चलता। पिता द्रोही होकर व्यक्ति अपने वंश को नष्ट कर लेता है। तो आप जाने, हमारे लिए कुल देवता, कुल देवी बहुत ही महत्वपूर्ण है। कहीं भी रहें, भले ही हमारा गांव घर प्रतापगढ़ है, ग्राम चिंतामणपुर है, लेकिन अगर व्यक्ति लखनऊ में रह रहा है तो वो लखनऊ में भी अपने कुल देवी देवता को याद करे और कोई भी शुभ काम हो तो सर्वप्रथम उनकी आराधना करे, तो किसी भी काम में कोई बाधा नहीं होगी, ये निश्चित है। और हर काम सुचारू रूप से होगा, इसमें कोई संदेह नहीं है। तो आइए चलते हैं अब दैनिक पंचांग की तरफ। तो आज का पंचांग सत्ताईस छः दो हज़ार चौबीस श्री संवत दो हज़ार इक्यासी साके उन्नीस सौ छियालीस तिथि षष्ठी, रात आठ बज के दस मिनट तक रहेगी। नक्षत्र की बात करूं तो शतभिषा दिन में एक बज के इकतालीस मिनट तक रहेगी। करण गर तत्पश्चात वाणिज्य, आषाढ़ मास कृष्ण पक्ष, आयुष्मान योग और गुरुवार चंद्रमा कुंभ राशि पे स्थित है। अभिजीत मुहूर्त की बात करूं तो अभिजीत मुहूर्त ग्यारह बज के छप्पन मिनट एम से बारह बज के बावन मिनट पीएम तक रहेगा। राहु काल दो बज के आठ मिनट पीएम से लेकर के तीन बज के तिरपन मिनट पीएम तक रहेगा। दिशाशूल की बात करूं तो आज के दिन दक्षिण दिशा में यात्रा करना दिशाशूल होता है, यात्रा अच्छी नहीं मानी जाती, इसलिए आज के दिन हम दक्षिण दिशा की यात्रा प्रस्थान रख के करेंगे, अन्यथा नहीं करेंगे। आइए चलते हैं दैनिक राशि की तरफ। सर्वप्रथम मेष राशि। मेष राशि का स्वामी मंगल होता है। व्यापार में नए साझेदार जुड़ सकते हैं।
अविवाहित लोगों का विवाह तय हो सकता है। कड़ी मेहनत का सार्थक परिणाम प्राप्त होगा। राजनीति से जुड़े लोगों को उच्च पद मिल सकता है। आपको कुछ शुभ समाचार मिलने के योग बन रहे हैं। अपने विचारों में स्पष्टता रखें। उपाय की यदि बात करूं तो 11 बार हनुमान चालीसा का पाठ करके यदि घर से बाहर निकलें तो आपका दिन शुभ होगा। आइए चलते हैं वृष राशि की तरफ। वृष राशि का स्वामी शुक्र होता है। आज आप कारोबारी यात्रा पर जा सकते हैं। अविवाहित लोगों के विवाह को लेकर संभावना बन सकती है। व्यवसाय में कड़ी प्रतिस्पर्धा का सामना करना पड़ेगा। संतान पर अनावश्यक दबाव न बनाएं। धन से धन के लेन देन को लेकर साझेदारी रखें। उपाय की यदि बात करूं तो माँ दुर्गा जी का पूजन करें, खट्टी चीज का सेवन ना करें और माता पिता के पैर छूकर घर से बाहर निकलें तो आपका दिन शुभ होगा। आइए चलते हैं मिथुन राशि की तरफ। तो मिथुन राशि का स्वामी बुध होता है। आपकी दिनचर्या संयमित रहेगी। परिजनों का व्यवहार आपके प्रति कुछ रूखा सा हो सकता है। बच्चे पढ़ाई में काफी अच्छा प्रदर्शन करेंगे। आज आपको उधार लेने से बचना चाहिए। समाज के उच्च वर्ग के लोगों से आपका मेल मिलाप बढ़ेगा। उपाय की यदि बात करूं तो आज के दिन गणेश जी की पूजा करके एक माला मंत्र ओम गंग गणपतये नमः करके यदि घर से बाहर निकलें तो आपका दिन शुभ होगा। आइए चलते हैं कर्क राशि की तरफ। कर्क राशि का स्वामी चंद्रमा होता है। यदि तनाव आपकी कार्य क्षमता को प्रभावित कर रहा है तो मित्रों से आपको काफी सहायता मिल सकती है। असंतुलित खान पान के कारण कब्जियत हो सकती है। स्वार्थवश काम करने के कारण आपकी आलोचना हो सकती है। किसी भी भावनाओं का तिरस्कार ना करें और दाम्पत्य जीवन में सुख बना रहेगा। उपाय की यदि बात करें तो शिवलिंग के सामने बैठकर ओम नमः शिवाय की ग्यारह माला जाप करके यदि घर से बाहर निकलें तो आपका दिन शुभ होगा।
आइए चलते हैं सिंह राशि की तरफ। सिंह राशि का स्वामी सूर्य होता है। सूर्य के नाते आज मान मर्यादा समाज में आपका मान सम्मान बढ़ने के योग बन रहे हैं। दोपहर के बाद कहीं घूमने फिरने की योजना बना सकते हैं। अजनबी लोगों पर ज़्यादा विश्वास करना हानिकारक हो सकता है। उच्च अधिकारियों अधिकारियों से आपकी प्रशंसा करेंगे। अविवाहित लोगों का विवाह तय हो सकता है। और बात करें स्वास्थ्य की तो स्वास्थ्य आज का दिन ठीक रहने वाला है। उपाय की बात करूं तो जल में लाल रोली डालकर सूर्य भगवान को अर्घ दें और मंत्र ओम संग सूर्याय नमः मंत्र से भगवान सूर्य को अर्घ देकर घर से बाहर निकलें तो आपका जीवन शुभ होगा। आइए चलते हैं कन्या राशि की तरफ। तो कन्या राशि का स्वामी बुध होता है। कार्य क्षेत्र में आपका वर्चस्व काफी अच्छा रहेगा। योजनाबद्ध तरीके से किए गए कार्यों में सफलता मिलेगी। दूसरों के उलझो उलझो मामलों में आपको सुलझाना पड़ेगा। घरेलू खर्चों को लेकर के थोड़ा तनाव उभर सकता है। बात करें उतावले व्यवहार से आपको बचना चाहिए क्योंकि इससे आपको हानि पहुंच सकती है। स्वास्थ्य का विशेष ख्याल रखें। उपाय की यदि बात करूं तो ब्राह्मणों को भोजन तथा गाय को हरी घास खिलाकर घर से बाहर निकलें तो आपका दिन शुभ होगा। आइए चलते हैं तुला राशि की तरफ। आज आपको परिवार के साथ समय अवश्य व्यतीत करना चाहिए। नई योजनाओं के विषय में मित्रों से चर्चा कर सकते हैं। आलस्य और प्रमाद से आपको बचना चाहिए। अधूरा कार्य छोड़ने की प्रवृत्ति से बचें। व्यवसाय में लाभ की स्थितियां बढ़ी बढ़ेंगी और स्वास्थ्य पर ध्यान दें। उपाय की बात करूं तो भोजन का कुछ हिस्सा गाय, कौवा और कुत्ते को दें तो और सेंट लगाकर घर से बाहर निकलें तो आपका दिन शुभ होगा। आइए चलते हैं वृश्चिक राशि की तरफ। तो वृश्चिक राशि का स्वामी मंगल होता है। आपकी सामाजिक प्रतिष्ठा में कमी आ सकती है। हृदय रोगियों को तनाव से बचना चाहिए। सिर्फ अपने काम पर ध्यान रखें। वैवाहिक जीवन में संवादहीनता ना होने दें। पैतृक संपत्ति के बीच विवादों को लेकर आज शांति बनाए रखें। मन में कुछ नकारात्मक विचार जन्म लेंगे। और स्वास्थ्य की यदि बात करूं तो स्वास्थ्य का विशेष ध्यान दें।
क्योंकि आज आपका स्वास्थ्य बिगड़ सकता है और दाम्पत्य जीवन आपका सुखमय रहेगा। उपाय की यदि बात करूं तो सुंदर कांड का पाठ करके यदि घर से बाहर निकलें तो आपका दिन शुभ रहेगा। आइए चलते हैं धनुराशि की तरफ। धनुराशि का स्वामी गुरु होता है। गुरु के नाते कारोबार को लेकर के की गई यात्राओं से काफ़ी अच्छा लाभ मिलेगा। आप अपने खर्चों पर नियंत्रण पाने का प्रयास करेंगे। व्यापार में नए अनुबंध हो सकते हैं। घर का वातावरण काफ़ी अच्छा रहने वाला है। धार्मिक कार्यों में आपका मन लगेगा। स्वास्थ्य आपका अच्छा रहेगा और दाम्पत्य जीवन भी सुखमय रहेगा। उपाय की बात करूं तो माता पिता की सेवा करके तथा अपने गुरु का आशीर्वाद प्राप्त करके यदि घर से बाहर निकलें तो आपका दिन शुभ होगा। मकर राशि की बात करें तो मकर राशि का स्वामी शनि होता है। आज कानूनी विवादों का समाधान निकल सकता है। धन के अभाव के कारण जो काम रुके थे वो आज शुरू हो सकते हैं। रचनात्मक कार्यों में आप काफ़ी सक्रिय रहेंगे। परिवार की जिम्मेदारियों का निष्ठापूर्वक निर्वाह करें। प्रेम संबंधों में आ रही गलतफहमियां दूर होंगी। बात करें स्वास्थ्य की तो स्वास्थ्य आज आपका बहुत अच्छा तो नहीं रहेगा। स्वास्थ्य का विशेष ख्याल रखें। उपाय की यदि बात करूं तो पीपल के वृक्ष के नीचे सरसों के तेल का दीपक जलाएं और हनुमान चालीसा का पाठ करें तो आपका दिन शुभ होगा। आइए चलते हैं कुंभ राशि की तरफ। तो कुंभ राशि का स्वामी शनि होता है। व्यावसायिक परेशानियों का निपटारा होगा। साझेदारी में नया काम शुरू कर सकते हैं। भूमि क्रय विक्रय संबंधी कार्यों से जुड़े लोगों के लिए दिन अच्छा है। आपके मन में परोपकार की भावना रहेगी। आकस्मिक धन लाभ होने की संभावना बन रही है और दाम्पत्य जीवन सुखमय रहेगा। उपाय की यदि बात करूं तो सुंदरकांड का पाठ करके यदि घर से बाहर निकलें तो आपका दिन शुभ रहेगा। आइए बात करते हैं मीन राशि की। और मीन राशि का स्वामी गुरु होता है। समाज में सम्मानित लोगों को अपनी प्रतिष्ठा का चिंता रहेगी। आलस्य के कारण आप कुछ अच्छे अवसर चूक सकते हैं। गूढ़ विषयों को लेकर के नए अनुभव प्राप्त करेंगे। जल्दबाजी में आपका निर्णय नहीं लेना चाहिए। मन में अनावश्यक विचारों को के कारण तनाव हो सकता है।
और स्वास्थ्य आपका इस तनाव के कारण बिगड़ सकता है। बात करें दाम्पत्य जीवन की तो दाम्पत्य जीवन आपका सुखमय रहेगा। उपाय की यदि बात करें तो गाय को गुड़ चना हल्दी खिलाकर स्वयं भी भोजन करें तो आपका दिन शुभ होगा। आज के दिन मैंने आपसे धर्म की चर्चा करी। धर्म की चर्चा में आज मैंने आपको बताया कि कुल देवी और देवता का क्या महत्व होता है, तो इसका आप लोग विशेष ख्याल रखें। और सबसे बड़ी चीज़ मैं आपको बता दूं, आपके साक्षात जो देवता हैं वो है माता और पिता। तो जीवन में कुछ भी हो, आप इनके विपरीत कभी ना जाएं, चाहे अच्छा करें या बुरा करें, लेकिन वो करेंगे आपके हित के लिए ही। इसीलिए धरती पर जिनको आप अपनी आंखों से देख सकते हैं वो है आपकी माँ, आपके पिता, सूर्य, चंद्रमा और तारे। ये आपके प्रत्यक्ष देवता हैं, आप इनका पूजन जरूर करें। इसके बाद मैंने पंचांग के विषय में बताया और आज दैनिक राशि के विषय में बताया। तो रोज की तरह एक बार भगवान का छोटा सा भजन स्मरण करके मैं अपनी वाणी को विराम दूंगा। नारायण नारायण श्रीमन्नारायण नारायण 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 भजमन नारायण नारायण नारायण। आप सभी prime tv के दर्शकों को हार्दिक रूप से पंडित आचार्य मनोज कुमार शुक्ला का हार्दिक नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime tv, सच साहस सरोकार।
गुड़गांव के टॉप ब्यूटी सैलून में से एक about you nails and beauty salon and academy, जहां मिलता है आपको नेल एक्सटेंशन जैसे सभी तरह की कॉस्मेटिक सेवाएं। पता 17 बेसमेंट हुडा मार्केट, सेक्टर 40, गुड़गांव। संपर्क करें nine five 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 two nine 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 six zero. Wallpaper की बेहतरीन डिजाइन के साथ इंटीरियर और एक्सटीरियर के कार्यों का बेहतरीन अनुभव। केसरवानी पेंट्स एंड हार्डवेयर, पता जवाहरलाल नेहरू रोड, निकट पार्वती हॉस्पिटल, प्रयागराज।
Medico hospital and super speciality centre, जहां होता है स्पेशलिस्ट डॉक्टरों की निगरानी में बेहतर इलाज। संपर्क करें nine four five five two seven zero two zero zero. पता नए हाईकोर्ट के सामने, Ismailganj, Faizabad road, Lucknow.
Sunita home care centre, जहां रखा जाता है पेशेंट से लेकर बच्चों तक का ख्याल। पता मटियारी विधायक चौराहा, Chunhat, Faizabad road, Lucknow. Mobile number nine one two five one seven nine seven four zero, nine two one nine four seven zero three one two.
दशकों से प्रयागराज के विश्वसनीय शैक्षणिक संस्थानों में से एक वैभव क्लासेस, जहां मिलता है शिक्षा का बेहतर एनवायरनमेंट अनुभवी शिक्षकों के साथ। पता near auto sales building, civil lines, Prayagraj. Baba Saheb Shaadi dot com, ये पोर्टल वेबसाइट शादी विवाह के रिश्तों के लिए ये बहुत ही भरोसेमंद और बेहतरीन पोर्टल वेबसाइट है। अभी तक बहुत सारे लोगों ने इस पर भरोसा किया है और मन चाहा रिश्ता पाया है। ये पूर्णतः सुरक्षित है। आप आज ही अपना निशुल्क पंजीकरण कराएं और मन चाहा रिश्ता पाएं। गोयल सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल आपके लिए लेकर आया है world class heart care facilities, जहां होता है हार्ट समेत सभी बीमारियों का बेहतर इलाज। संपर्क करें अयोध्या रोड, चिन्हट, लखनऊ। माँ सरस्वती शिक्षण संस्थान मदूरी, राजकीय मान्यता प्राप्त विद्यालय, जहां होता है भविष्य निर्माण। एडमिशन के लिए आज ही संपर्क करें और अपने बच्चों को दिलाएं बेहतर शिक्षा। जिला Kheri, Uttar Pradesh. MGM hospital and research centre, advance neuro and spine surgery centre. आपका स्वास्थ्य ही हमारी प्राथमिकता। पता Jhalwa, Prayagraj. M planet digital world लेकर आया है इलेक्ट्रिक स्कूटर की दुनिया में नई क्रांति। बेहतर कंफर्ट, आधुनिक सुविधाओं से लैस रोड का नया बादशाह। इलेक्ट्रिक स्कूटी अपनाए, प्रदूषण को कहे बाय बाय। पता प्रोफेसर कॉलोनी, कमला नगर, आगरा। मस्तिष्क मनोरोग, नस एवं नशा मुक्ति के विशेषज्ञ डॉक्टर राकेश पासवान। पता Sitaram hospital, Darbhanga colony, Lowther road, Prayagraj.
करी भोजपुरी के पहला story telling mobile app Yayavari via Bhojpuri play store से और डूब जाई दुनिया भर के कहानियन के अद्भुत सागर में आपन भाषा भोजपुरी में। यायावरी वाया भोजपुरी, कथा कहानी आपन बानी।
बच्चों के उज्जवल भविष्य के लिए चुने आदर्श जनता विद्यालय, गोलाकस्ता रोड, उमरपुर, लखीमपुर खीरी। एडमिशन के लिए आज ही संपर्क करें। Cosmo laser dental clinic and dental implant centre, जो देता है आपको वर्ल्ड क्लास की बेहतरीन डेंटल सुविधाएं। पता प्रथम तल, Vrindavan tower, opposite hotel JK palace, civil lines, Prayagraj, Uttar Pradesh. संपर्क करें six three nine three eight eight two one seven two. Physiotherapist Najma Khan की फिजियोथेरेपी के माध्यम से पाए पुराने से पुराने दर्द से तुरंत निजात। Sira best health care happy family. पता अप्सी लॉज के सामने, श्रीराम फाइनेंस के बगल, कैलारस, जिला मुरैना, मध्य प्रदेश। रेरा से स्वीकृत वेंकटेश सिटी कॉलोनी, जहां आपको मिलेगी।